नमस्कार आप सबीका सुआगत है लीडिंग भारत टीवी में और मैं हूँ आपके साथ कशिश पांडे बिग बोस अठारा में हर रोज दर्शकों को किसी ना किसी प्रकार का नया तमाश्वा देखने को मिल रहा है फिर चाहे वो खाने को लेकर हो या फिक घर में साफ सफाई को लेकर हो और साथ ही इस बार घर में लोगों को पर्सनल मुद्दो पर भी लड़ते होए देखा गया है सल्मान खान का कॉंट्रोवर्शियल शो बिग बॉस अठारा इस बार बाकियों सीजन की तरह कुछ खास कमाल नहीं कर पा रहा है शो का अगाज हुए दो हफते बीद गई हैं लेकिन कुछ खास दर्शकों को देखने को नहीं मिल पा रहा है इस बार शो में अठारा स्टार्ज ने घर में कदम रखा है जिसमें पिछले हफते ही हेमा श्रमा पहली एलिमिनेट कंटेस्टेंट बनकर बाहार हो गईगी लेकिन एक ट्विस्ट के साथ सभी घरवालों को अपनी एक लगाव वाली चीज को बरबाद करना होगा तब वो जेल में जो दो सदस्य हैं वो फैसला लेंगे कि उस कंटेस्टेंट को राशन देंगे या नहीं ऐसे में अविनाश मिश्रा ने इस टास्क में अपना पत्थर दिल दिखाते हुए चुने हुए लोगों को राशन दिया ये देख अब दर्शक जहां पहले अविनाश को शो में पसंद कर रहे थे अब उन पर आग बबूला हो रहे हैं एक यूजर ने सोशल मीडिया पर लिखा है कि दिन पर दिन मैं इस इंसान को यानि की अविनाश मिश्रा से नफरत करने लगा हूँ इसको देख के बहुत जादा गुसा आता है दूसरे यूजर ने लिखा है कि नजरों में गिर गया ये लड़का जिया अविनाश यानि की नजरों में उनके गिर गए कई फैंस ने मेकर्स को अविनाश की इस बेहुदा हरकत के लिए ट्रोल भी किया आपको बता दे इस बर घड से नॉमिनेट होने के लिए रज़त दलाल, मुसकान बामने, अविनाश मिस्टरा, विविन दिसेना और नायरा बेनरजी का नाम शामिल है खैर बिग बॉस गेम इस ओल अबाउट लडाई एंड जगरा क्योंकि एड दे एंड सबका यही ट्रोफी जीतने के लिए ही आते हैं तो दोस्तों इस सीजन में आप किसे सपोर्ट कर रहे हैं कॉमेंट सेक्शन में उसका नाम जरूर लिखें और इस तरह के बिग बॉस रिलेटिड तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहे हैं लीडिंग भारत टीवी